इस्राइल हमास और इस्राइल इरान के बीच जारी सेन्ने संगर्ष से मिड्लिस्ट में भूचा अला रखा है हाल के वर्षों में देखें तो मिड्लिस्ट में इरान एक बड़ी ताकत बन कर उभरा है धीरे धीरे इसराइल पर शिकंजा कसने के लिए इरान ने लड़ाकों की एक बड़ी और खूखार फौज खड़ी कर दी है जो इसराइल को चौतर फागेरे हुए है यही वज़ा है कि दोनों देशों में तना तनी बहुत बढ़ गई है इसराइल के साथ जारी तक्रार के बीच इरान के परमाणू हत्यारों को लेकर भी खबरे जोर पकड़ने लगी है इरानी सांसर जवाद करीमी ने दावा किया है कि परमाणू बम के आदेश जारी होने से लेकर पहले परिक्षन तक केवल एक सब्ता हकांतर है यानि अगर इरान के सुप्रीम लीडर इजाज़त दे तो इरान परमाणू बम का टेस्ट करने से सिर्फ एक हफ़ते दूर है खास बात ये है कि इतने कम समय सीमा का जिक्र कर इरानी नेता के बयान से साफ होता है कि इरान के पास परमाणू बम को लेकर सभी आवश्यक तकनीक अब उपलब्ध है इरानी सांसत का ये बयान इसराइल के साथ बढ़ते तनाव के बीच आया है जिसने अकेले इसराइल को ही नहीं बलकि अमेरिका को भी सक्ते में डाल दिया है हालक इस बयान से मचे हड़कम के बाद इरानी विदेश मंत्राले ने साफ किया कि इरान के सैने सिध्धान्त में परमाणू हत्यारों की कोई जगा नहीं है मालूम हो कि इरानी सांसर जाविद करीमी घरेलू और विदेश नीती में अपने कट्टरपंथी रुख के लिए जाने जाते हैं अक्सर इसराइल के खिलाफ इरान के मिसाइल और ड्रोन हमले को लेकर भड़का उबयात देते रहे हैं उन्होंने एक बार चिताया था कि दुनिया भर में प्रतिरोध मोर्चों की हत्या की कोशिशों का जवाब इरानी मिसाइलों से दिया जाएगा इरान के विदेश मंत्राले के प्रवक्ता नासिर कनानी ने जोर देते हुए कहा कि परमानू हत्यारों का हमारे परमानू सिध्धान्त में कोई स्थान नहीं है इसके अलावा इस्लामिक रेविलुशनरी गार्ड के जनरल एहमद हक्तलाब ने हाल ही में संकेत दिया था कि इसराइल की धमकिया इरान को अपने परमानू सिध्धान्त की समीख्षा करने और अपने पिछले विचारों से भटकने के लिए मजबूर कर सकती है ये बहारी सेन्ने दबावों के जवाब में इरान की परमानू रन्नीती में संभावित बदलाव का अस्सुझाव देती हैं बतादे कि अमेरिका और इस्राइल समेथ तमाम पश्चिमी देश इरान पर आरोप लगाते आये हैं कि तेहरान चोरी छिपे कई सालों से परमानू हत्यार बनाने की तैयारी कर रहा है हाला कि इन आरोपों को इरान नकारता आया है खास बात ये है कि साल 2015 में इरान ने चीन, फ्रांस, रूस, प्रिटेन, जर्मनी और अमेरिका के साथ परमानू कारिकरम बंद करने को लेकर एक डील की थी हाला कि बीच-बीच में कई ऐसी अमेरिकी रिपोर्ट्स आई जिसमें इरान के न्यूकलियर प्लान पर खुलासा हुआ 2023 में अमेरिका ने सेटलाइट इमेज जारी कर ये दावा किया कि पहाड के नीचे इरान की परमानू फैसलिटी जारी है ऐसी आशंका जताई गई कि अगर इरान चाहे तो दो हफ्तों में परमानू हत्यार बना सकता है खबर के मुताबिक इरान 83.07 फीजदी प्योर यूरेनियम बनाने में कामया भी हो गया है हाला कि परमानु हथियार बनाने के लिए 90 फीजदी प्योर यूरेनियम होना चाहिए यानि दावा किया गया कि एरान परमानु हथियार से ज्यादा दूर नहीं है ऐसे में आने वाले दिन मिडली इस्ट के लिए काफी एहम रहने वाले हैं जो इस इलाके की दशा और दिशा तै करेंगे